हेलो फ्रेंड्स मैं स्मृती आपका अपने यूट्यूब चैनल टेक्नो आर्ट मेड़ इजी में स्वागत करती हूँ फ्रेंड्स आज का मेरा टॉपिक है मध्य प्रदेश के शिला चित्रिया गुफा चित्र फ्रेंड्स इससे पहले मैंने आपको पाशाड काल के बारे में और उत्तर प्रदेश के गुफा चित्रों के बारे में बताया था मैंने इन दोनों टॉपिक्स पे भी डिटेल वीडियो बनाए हैं अगर आपने मेरे वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्किप्शन बॉक्स में दिया है आप वहां से जाके उन वीडियो को देख सकते हैं मैं आपको बताऊं कि मध्य प्रदेश पाशाण काल के लिए मतलब पाशाण काल में मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा इंपॉर्टन रहा है क्योंकि नव पाशाण काल के सरवाधिक चित्रिया सबसे ज़्यादा चित्रकारी मध्य प्रदेश की ही गुफाओं में हुई है इसलिए मद्धी प्रदेश बहुत बड़ा भी है इसको हमें बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसमें जो गुफाएं हैं वो बहुत इंपॉर्टन है और उससे हमेशा कोशन्स आते हैं ठीक है यहां अब मैं बताऊंगी सबसे पहले कि जो मद्धी प्रदेश है वो विंध परवत माला की कैमूर शेडी और सत्पुड़ा परवत शेडी के अंतरगत आते हैं यहां के जितने भी गुफा चित्र हैं यह इन ही दोनों परवत शेडी के अंतरगत आते हैं और यहां हम मुख्य रूप से पढ़ेंगे राएगड के बारे में पंचमडी के वारे में और होसंगाबाद के वारे में यह तीन चार गुफा हैं जो बहुत इंपॉर्टेश के अंतरगत और इन में सरवाधिक चित्र भी प्राप्थ हुए हैं यह सारी जो चित्रकारी हुई है यह उत्तर पाशाण काल की ही मानी गई है मंदिप्रदेश में एक जगे और है जो मुरैना जिले से पहाडगर से 40 किलो मीटर दूल लिखी चाज नामकिस्थान है वहाँ पे जो गुफा प्राप्थ हुई है वहाँ की जो गुफाओं में चित्र प्राप्थ हुए हैं मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था तो वहाँ के चित्रों को DPS द्वारी केस जीने इनका पता लगाया था और इसको उन्होंने उत्तर पूर्व पाशनाड काल का माना था ठीक है ये भी एक इंपॉर्टन चीज़ है आप ध्यान से देखिएगा फिर मंद सौर जिला है वहाँ पे मोरी नामक गाउं में गुफ तो यह चोटे-चोटे कुशन से अब ध्यान से देखते चलिए क्योंकि मंद सौर जिले में जो मोरी नामक गाउं वहां से जो प्राप्त हुआ है उसमें सूर कमल स्वास्तिक है क्योंकि यह ज्यादा तर चित्र हमें शिकार के ही देखने को मिले थे पहले मैंने उत्तर प्र प्रागतिहासिक काल के मानों जो चित्र बनाते थे उसमें अब कुछ ऐसी नई नई चीजे भी हमें देखने को मिलेंगी आज मैं आपको यहां पर बताऊंगी मद्य प्रदेश के रायगड चेत्र के बारे में और होसंगाबाद चेत्र के बारे में अब आपको एक चीज और क्लियर कर दू लोग कन्फ्यूज रहते हैं रायगड चेत्र पहले मद्य प्रदेश के अंतरगत आता था किन्तु अब वो 36 गड़ के अंतरगत आता है तो उसमें confused नहीं होना है अगर questions गुमा के आते हैं कि 36 गड़ के गुफा चित्र रायगड तो आप confused नहीं होंगे क्योंकि जब प्रांती विभाजन हुआ था तो पहले ये जो रायगड नामक छेद्र था वो मद्री प्रदेश के अंतरगत आता था लेकिन अब वो कहां आता है वो 36 गड़ के अंतरगत आता है ठीक है बट इसमें मैंने इसलिए इसमें रख के साथ में पढ़ा दूं क्योंकि जादा तर जगह अभी भी मंद्री प्रदेश में ही रायगड नामक छेद्र ऐसा लिखा हुआ है क्योंकि बु प्रदेश में नहीं आता है रायगर्ड चेत्र अब 36 गड़ के अंतरगत आता है ठीक है और इसमें इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जगह है वो है सिंगहनपूर और कब्रा पहाड ये दोनों जगह हम आप अभी पढ़ेंगे डिटेल में और चोटी जगह है उसमें कर् सिंगहनपूर में क्या हैं जो भी चित्र प्राप्त हुए है उसमें सीधी मानों मिले है मत्लब नलत के चित्र मिले हैं yourself मतलब मतलब जटिल रेखानुकृतियां बनी है उसका अंकन बहुत जटिल है अब उन्योदिन गया और रेखाएं बहुत जटिल होने लगी ठीक है और सिंघन पुर्चित्रों की खोज सर्व प्रत्थम 1910 में डबलू एंडर्सन ने की थी उसके पश्चात मतलब पहले इन्हों ने की थी उसके पश्चात 1970 में परसी ब्राउन मतलब यह तीनों लोगों ने ही सिंघन पूर में इसिंघन पूर्सित्रों की कोज की ठीक है और यह तहलं पर इंघन पूर हैं वो सभी लाल रंग में बनाए गए हैं आगे कुछ और चीचे देखते हैं जैसे पुरातत्व वेताओं ने यहां के इस्थान को इस्पेन और मैक्सिको से प्राप्त जो शैल चित्र थे उसके समान माना है और यहां पे एक सुरंग नुमा गुफा थी मतलब गुफा है वह करते हुए उनका अंकन सबसे ज्यादा है जंगली साण को पकड़ते हुए और बर्ची से उसे छेदते हुए इन सबका बहुत मार मतलब बहुत रियलिस्टिक वहां पे चित्रण हुआ है और इन इस्थानों के निचले भाग में बहुत से पत्थर के औजार और हथियार भी हैं तो ऐसा अनुमान लगाया गया है कि शायद मध्य पाशाड काल में यहां पे चित्रकारी हुई थी यह देखिए वहां के कुछ चित्र जैसे यह जो आकार वगएरा अलग-अलग आकार बनाने लगे और यह मानव अकृतियों में भी कुछ अंतर देखने को मिलता है नेक्स्ट हम बात करेंगे कबरा-पहाड की कबरा-पहाड यहां के चित्रों की खोज 1931 में अमरनात्त दत्ता ने की थी ठीक है और यहां के सारे चित्र मतलब यहाँ पे जो गुफाए हैं उनके सारे चित्र सिंगर पुनके समान ही गेरुए रालरंग में बनाए गए हैं और यहाँ की जो मुखे विसेस्ता थी वो थी यहाँ के लोगों ने मतलब यहाँ पे जो चित्र बने थे वहाँ यहाँ छेपांकन विदी means इस्टेंसिल्स गोलते हैं जिसे उससे किया था मतलब किसी एक उस पे आकरती को बना के उसके बाद उसको गुफा में मतलब गुफा की दिवारों पर उसको बनाया था यहां पे जो विशय थे वो मुख्य रूप से लकडबगा, हीरन, मोर, बारा सिंगा और नास्ते हुए मानाव समू यह सारे थे कच्छुआ, मचली, केच्छुआ, मतलब बहुत सारे जानवर, पक्छी यह सारी जो पशुपक्छी थे इन सब का चित्रण यहां पे देखने को म कबरी है, निचले भाग में पत्थरों का जो मतलब वो कबरा पन था, वहां के आसपास के पत्थरों का जो कबरा पन था, इसलिए इसका नाम कबरा पहाड पढ़ गया, या कबरा पार कहा जाता है, और यहां पे जो चित्र है, और वो बहुत उचाई पे, यानि 25 से 30 फूट फिट की उचाई तख चित्रों का अंकर देखा जा सका, मतलब हम इमेजन कर सकते है कि इतनी उचाई पे ड़ कैसे चित्र बनाए होंगे, यह तो उचे छट्टा ऌनों को, या पत्थرों को इखटा करके उसको, उसके उपर खड़ते हों impl experts कित्र बनाए, क्योंकि इतनी उच उचाई पे चित्र बनाने के लिए उसने किसी ना किसी साधन खाभी उसकिया होगा और वो साधन उसको पहाड, पहाड, पहाड वह पराप्थरों यूज जॉप्षा से पराप्त होई-अब जो रिख रेखाई थी वह भी अलग- Sail Agri चुद्ध में यू-छाइवyen १ू-हसम चित्र बना जैसा बना इसमें बहुत सारी रेखाएं इसको एक चक्र जैसा माना गया जटिल रेखांकन किया गया बट यह फेमस चित्र है चिपकली का जिसको गोग भी बोलते हैं तो यह चित्र हमें मिला है कबरा पहाड से नेक्स्ट हम देखेंगे हीरन खछवा पहिया और जीर्टिल रेखांकन यह भी वहीं का है कबरा पहाड का इसमें बहुत जह्ञान आपा आकरतिएंएं उन्में कितना मतलब जो रे खाएं वगिएरा से कितना उन्होंने अलग-अलग तरीके से variation दिया है सीधी रेखाओं का यूज ना करके उनको बहुत ज्यादा मतलब जैमिती आकार भी देना शुरू कर दिया था ये है एक नत्य करते मानों समूहू बहुत से चित्र धुन्दले हो गए हैं क्योंकि वाता वरड के प्रभाव से और जो अब इतना time period हो गया है उस वज़े से कितने चित्र बहुत से मिट गए हैं बहुत से चित्र बहुत धुन्दले हो गए हैं बट अच्छी बात ये है कि उन्होंने जो भी उस समय colors यूज किये थे और यहां समझ में आ जाते हैं जहाँ पहाडियां ज्यादा नीची रही होंगी जहाँ घुफाय मतलब खुली नहीं थी जहाँ पहुली पानी कंप और यहाँ रखसा के पानी से ज्यादा नुक्सान नहीं हुआ तो वहां के चित्र आज भी सुरचित जहाँ- जहाँ- आपको इतना तो मतलब हलकर से समझ में आई रहा है कि ये पशु आकरतिया है तो ये सारी चित्र हमें कबरा पहार नामकिस्थान से प्राप्त हुए है और यह इस्थान मद्य प्रदेश में जो पंचमडी है वहां से 45 किलोमीटर दूर नर्मदा नदी पर इस्थित है वर्तमान में यहां पे 11 गुफाओं में चित्र प्राप्त हुए है और यहां पे लगभग 18 शेल्टर्स या 18 गुफाएं थी पर जो चित्र हमें प्राप्त हुए है वो अब मात्र 11 गुफाओं में ही प्राप्त हुए है और 1922 इस्वी में मनुरंजन गोस ने इस इस्थान के गुफा चित्रों का पता लगाया था और यहां पे आसपास बहुत सारे मधपाशार कालीन पत्थर मिले हैं ज़िसे ये अनुमान लगाया जाता है और बहुत सारे वहां मतलब जो मदपशड काल में जो माना ओजार बनाता था जो वो नुकीले पत्थर करता था और उस पे लकडी जैसा कुछ लगा के तब वो शिकार करता था तो वो जो पत्थर का नुकीलापन होता था वही उस पे क्या बोलते हैं पश्वों पे लगता था और वो मतलब शिकार करते थे उससे तो जो वाला पत्थर था वो सबसे ज़्यादा हमारा कहां से प्राप्त हुए वो हमें आदमगड पहाड़ी नमकिस्थान से ही प्राप्त हुआ है तो ये भी अनुमान लगाया जाता है कि यहां से ये वाले पत्थर प्राप्त हुए हैं इसका मतलब शायद यहां से ही मद्धपाशाण काल में ही यहां पे मानोंने बहुत सारी चित्र बनाए होंगे और यहां पे गुफा नमबर चार में वन देवी का एक चित्र देखा गया है गुफा नमबर दस है वहां पे एक महा महिश का चित्र प्राप्त हुआ है मतलब बहुत बड़े, मतलब बहुत विशाल चित्र है ये और ये चित्र जो है धोरी रेखा द्वारा चित्र के और चित्र लगबक 8 फिट लंबा है इस चित्र को मद्पाशाण काल का माना जाता है एक जो दूसरा चित्र है वो विशाल हाथी का चित्र है यह बहुत important है कि विशाल हाथी का चित्र हमें कहां से प्राप्त हुआ है तो विशाल हाथी का चित्र हमें आदमगर नामक के सांसे प्राप्त हुआ है यहीं पर एक बहुत प्रशिद चित्र है जिराफ का जिराफ समू का चित्र भी हमें आदमगर नामक पहाडी से ही प्राप्त हुआ है यहाँ पे गुफा संख्या जो 6 है वहाँ से वहाँ पे उचे सींग वाले भैसे का चित्र भी मिला है जिसमें बहुत सारी सरीर में उसकी खड़ी धारियां भी बनाई गई है गुफा नमर 6 है वहाँ पे एक मटमेले रग में धनुर धारी का चित्र पराप्त हुआ है और यही पर एक सफेद कलर से भी अनेक चित्र मिले हैं जिसमें लाल रंग से घुड़सवार का चित्र भी बहुत फेमस है और यहाँ पे जो चित्रकारी हुई है वो ऐसा प्रतीत होता है जैसे कई इस्तर की चित्रकारी है मतलब जैसे पहले चित्र बना और उसके उपर ही दुबार श्क्री चित्र अप्राइद की जैसे आधम अदमगर पहारी की मिलती है जैसे जो हाठी का चित्र है इसके पीछे मितलब जो देखेंगे तो घ्यान से तो इसमें लगेगा कि इसके पीछे पहले से चित्रकारी की थी और उसके उपर ये चित्रकारी की गई है ये एक डियर का चित्र है, स्पॉटेड डियर है, लॉंग हॉन्स इसकी बहुत बड़ी बड़ी जो सींगे है ये सारे चित्र हमें आदमगड़ पार ये एक अर्णी चित्र हम देखते हैं जिराफ का ये जो लंबी शेल है लंबी गुफा थी इसमें बहुत सारे समू चित्र थे उसमें एक ये जिराफ समू का चित्र भी बहुत फेमस है तो फ्रेंड्स ये मैंने आज आपको होसंगाबाद चित्र के चित्र और सिंगनपूर की चित्र के बारे में बताया है अब इसके आगे में नेक्स्ट में आप नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करूंगी पंचमडी चित्र की और उसके बाद आएगा मेरा भीमवेट का चि यह बहुत फेमस है इसलिए मैं इसको एक साथ मैंने इसको बहुत लेंदी ना करके आपको थोड़ा शॉट में करके और बताया है ताकि आपको चीचे क्लियर रहें और इसको अगर अलग-अलग करके पढ़ेंगे तो आपको ज्यादा असानी रहेगी मतलब चीजे और आपको मेरी वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीस मेरे चैनल को लाइक करें, शायर करें और सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको टाइमल्य मेरे लेड़यो के नोडिफिकेशन मिलते रहेंगे everywhere हैं अपने नेक्ट्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब